आज हम homemade tomato ketchup की recipe शेयर करेंगे। मार्केट में महँगे दामों में मिलने वाली tomato ketchup आज हम घर पे बनाकर दिखाएँगे। एकदम परफेक्ट recipe है, बहुत ही सिंपल और बहुत ईजी। और जब आप इसे स्नैक्स के साथ सर्व करेंगे तो कोई भी फ़र्क नहीं बता पाएगा कि आप इसे मार्केट से लेकर आए हैं या फिर खुद घर पे बनाई है। परफेक्ट मेजरमेंट्स के साथ ये recipe दी गई है, ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा। आज हम tomato ketchup बनाएँगे एक किलो टमाटर से। एक किलो टमाटर लेंगे एकदम फ्रेश और फर्म। हमने दो तरह के टमाटर का इस्तेमाल किया है, देसी टमाटर और हाइब्रिड टमाटर। बेसिकली इस recipe के लिए हाइब्रिड टमाटर का इस्तेमाल होता है क्योंकि उसके अंदर जूसेस कम होते हैं। इस recipe के लिए हमें गूदेदार टमाटर लेने चाहिए और अभी हम क्या करेंगे, टमाटर को चॉप कर लेंगे। तो टमाटर का आई पार्ट यानी कि जो स्टेम पार्ट है वो हटा देंगे और इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। अल्टीमेटली हमें टमाटर को पकाना है। हमने इस recipe के अंदर देसी टमाटर का इस्तेमाल इसलिए किया है क्योंकि उसके अंदर एक खट्टा मीठा टेस्ट होता है, टेंगी सा, जो कि हमारे tomato ketchup को एक बेहतरीन टेस्ट देगा। सभी टमाटर को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इन्हें साइड रखेंगे और आइए देख लेते हैं इसके अंदर हम कुछ फ्लेवर्स ऐड करेंगे जो कि बहुत ज़रूरी है tomato ketchup के लिए। छोटे साइज़ का आधा प्याज ले लिया है, छील कर काट लिया है। पाँच से छः कलियाँ लहसुन की छील कर रख ली हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा छील कर धोकर रख लिया है। इसके अंदर जाएँगे कुछ खड़े मसाले, चार लौंग ले लेंगे और 10 से 15 दाने काली मिर्च के, दो साबुत लाल मिर्च तीखी वाली और दो तेज़ पत्ते का इस्तेमाल करेंगे। आइए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में हम टमाटर को एक पैन के अंदर शिफ्ट कर लेंगे। गैस की आंच को चालू करेंगे और इनके अंदर ये कुछ खड़े मसाले, प्याज, लहसुन ऐड करेंगे। इस recipe के अंदर प्याज और लहसुन का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अनियन गार्लिक पाउडर की recipe चाहिए तो कमेंट कीजिएगा और यहाँ पर अगर आप प्याज और लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। अब चूल्हे की आंच को कम कर देंगे और इसे ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद चेक कर लेते हैं क्योंकि इसे हमें बार बार अलट पलट देना है ताकि नीचे से जले नहीं और बराबर से चारों तरफ से पक जाए। इसे अगेन से ढकेंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद अगेन चेक कर लेंगे तो टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। हमें इस टमाटर को सॉफ्ट करना था तो 10 से 12 मिनट लगता है इन्हें पकाने में कम आंच पे। जब आप टमाटर को मैश करके देखते हैं तो ये अच्छे से गल चुके हैं और साथ ही जो खड़े मसालों का फ्लेवर है ये इसके अंदर अच्छे से आ चुका है। अब हम गैस के आंच को बंद कर देंगे और इसे पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पर हम सभी खड़े मसाले तो नहीं निकालेंगे, सिर्फ तेज़पत्ते को बाहर निकाल देंगे और ले चलते हैं टमाटर को पीसने की प्रोसेस की तरफ। टमाटर ठंडे हो चुके हैं, इन्हें शिफ्ट कर लेंगे एक मिक्सर ग्राइंडर जार के अंदर। टमाटर को कुछ इस तरीके से पीसना है कि इसके सीड्स पीसने नहीं चाहिए, तो पल्स मोड पर इसे पीसेंगे। सीड्स पीसने से tomato ketchup का कलर ख़राब होता है। अब अच्छे कलर के लिए एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे और इसे पीस लेंगे। टमाटर की प्योरे तैयार है, इसे छान लेंगे ताकि tomato ketchup के अंदर मसालों के रेशे, सीड्स और टमाटर की स्किन ना जाने पाए। इससे बहुत ही हमें स्मूथ सी tomato ketchup तैयार मिलेगी। हमें टमाटर की एकदम स्मूथ सी प्योरी मिल गई है और आप इसकी कंसिस्टेंसी या फिर थिकनेस देख सकते हैं।
अब हम ले चलते हैं इसे नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। थर्ड स्टेप के अंदर एक कढ़ाई के अंदर हम ये प्योरे ऐड कर लेंगे, कुछ फ्लेवर्स ऐड कर लेंगे। आधा कप या फिर 100 ग्राम के करीब चीनी ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच नमक ऐड कर लेंगे और आधा कप के करीब white vinegar या फिर सफ़ेद सिरका ऐड करेंगे। ये प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, हमारी Tomato Sauce को ख़राब होने से बचाएगा। और यदि आप इसे कम पैसे में घर पे बनाना चाहते हैं तो इसके लिए हमें कमेंट कीजिएगा, हम आपके साथ इसकी recipe शेयर कर देंगे और काफ़ी सारे इसके इस्तेमाल हैं, वो भी उस वीडियो में बताया गया है। अब इसे अच्छे से पकाएंगे, आंच को मीडियम टू हाई रखेंगे। अब इस सॉस को हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी थिक ना हो जाए या फिर ये सॉस पैन ना छोड़ने लग जाए। जब आप इस सॉस को पका रहे होते हैं मीडियम टू हाई फ्लेम पे तो इसके ऊपर काफ़ी सारे बबल्स उठते हैं, छींटे पड़ते हैं, तो काफ़ी सावधानी से इसे पकाइएगा। अब आप देख सकते हैं सॉस की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक हो चुकी है, बबल्स उठने थोड़े शांत हो गए हैं और ये सॉस पैन छोड़ने लग गई है। देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, तो ये काफ़ी सारे साइन हैं कि आपकी सॉस पक चुकी है। और अब गैस के आंच को बंद कर देंगे और इसे पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। इसे ओवर कुक नहीं करना है, अदरवाइज़ ये गाढ़ी होने पे और भी थिक होती है। तो इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि जब ये गर्म है तो कुछ इस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब इस Tomato Sauce को ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे, उसके बाद हम इसे बॉटल करेंगे। दोस्तों, यदि आप ग्रीन चिली सॉस जो कि chinese खाने में इस्तेमाल होती है Tomato Sauce के साथ ही, तो यदि आपको उसकी recipe चाहिए तो कमेंट कीजिएगा। Tomato Sauce की थिकनेस कुछ ऐसी होनी चाहिए कि चम्मच पे इसकी कोटिंग सी हो जाए। यदि आपको इसके अंदर लिक्विड की मात्रा ज़्यादा दिखे और कोटिंग ना हो तो आप इसे और पका सकते हैं। अभी यहाँ पर ये ठंडा हो चुका है और ये अब हम बॉटल करेंगे तो इसकी आप थिकनेस अब देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब बात आती है कि Tomato Sauce को लंबे टाइम तक किस तरीके से आप प्रिजर्व कर सकते हो रूम टेम्परेचर पे ही। तो यदि आप कॉमर्शियल यूज़ के लिए बना रहे हैं तो आप sodium benzoate का 1 ग्राम ऐड कीजिएगा 1 किलो Tomato Sauce के अंदर। Sodium benzoate खाने के लिए एकदम सेफ़ है और ये sodium benzoate मार्केट में मिलने वाली हर बंद डब्बा बंद चीज़ों में ऐड किया जाता है ताकि चीज़ों को ख़राब होने से बचाया जा सके और इसकी शेल्फ लाइफ लंबी हो। दोस्तों, हमने इस Tomato Sauce के अंदर white vinegar ऐड किया है जो कि प्रिजर्वेटिव का ही काम करता है, तो इसके अंदर हम sodium benzoate नहीं ऐड कर रहे हैं। यदि आपको लंबे टाइम के लिए काफ़ी सारा Tomato Sauce बनाना है तो 1 किलो Tomato Sauce के अंदर 1 gram sodium benzoate ज़रूर ऐड कर दीजिएगा। हमारी Tomato Sauce बॉटल हो चुकी है। Tomato Sauce स्टोर कीजिएगा किसी स्टेलाइज कांच की साफ और सूखी बॉटल के अंदर। सॉस के बेहतर स्वाद और इसकी गुणवत्ता बनी रहे इसके लिए इस तैयार Tomato Sauce को फ्रिज के अंदर रखें 6 महीने के लिए। दोस्तों, ये आसान सी recipe अगर आपको पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर ऐसे ही टमाटर की और भी recipe चाहिए तो कमेंट सेक्शन में येस लिखिएगा। Thank you so much for watching, have a great day.